Assalamu alaikum viewers, welcome to exploring paanato आज का हमारा discussion का topic है nitrate और ammonia assimilation तो ये physiology की outline उसके अंदर different topics है जो मैं आपको cover कर वाऊंगी इसके अंदर nitrate assimilation, ammonia assimilation और उसके बाद है sulfur assimilation phosphorus assimilation तो one by one में आपको ये cover कर वालूंगी तो सबसे बहले हम देखते है nitrate assimilation तो assimilation जो परोसा nitrate assimilation का मतलब का है कि तमाम प्लांट्स को नाइट्रोजन की जरूरत होती है all plants require nitrogen because it has a role to play in general metabolism तो nitrogen की जरूरत होती है क्योंके nitrogen का एक बहुत basic role है इसके अंदर general metabolism के अंदर ठीक है तो इस तरहा के nitrogen जो है amylo acids के अंदर पाइलाती है amylo acids आगरागे protein नाते है उसके अलावा nitrogen जो है वो nitrogenous basis जिसको हम कहते है adenine, thiamine, gamanine, cytosine इसके अंदर नाइट्रोजन पाइलाती है तो plants जो के खुद nitrogen को fix नहीं कर सकते है दूसरे combined sources इस्तमाल करते है nitrogen की plants अब बजाते है nitrogen को fix नहीं कर सकते है they can't fix nitrogen तो क्या होता है nitrogen जो plants के आगरते है वो combined nitrogen sources का इस्तमाल करते है इसको हम कहते है नाइट्राइट से नाइट्राइट और अमूनिया ठीक है ना अपनी metabolic activities को perform करवाने के लिए तो nitrate जो होता है वो किस तरह बनता है जो कि plant की ना roots वाले हिससे बते है इससे लिए कि हम कहते है soil के अंदर से तेन बिक्टेरिया पाइलाते है की nix वो डिया करते हैं वो nitrogen जो कि atmosphere nitrogen है उसको convert करणँ हिं नाइट्राइट के इंदर नाइट्रेट के नाइट्रेट दुवार्य अब जगड़ कर देता है लाइवुलिच गर्ड़ कर देता है लिए संप क का यंखिना थो किन है екला आ तो हुआ है और आ Khanye स्मेर हिज THE इंड डिया हुआ हैर दो तरह इस आइस्मएलेशन लाओ जो तुवर्वें तो फ्स продолж नाईड दर डीड़ीय। क्वास और यह है तो नायट्रेट töरी क्यों मीदिनों करता है धी क्टक्रीट किया राइगा जुक्राइब टिक है को अधिन यह एक मुलिट नम इपका प्लाइब परकुटीन होती यह उसके बात कि होता है कि जो अब यहांद बन चुक जो नाइ्टड को अग्द करना है CT CT करना है Ammonia के इनदर ठीक है इस NITRIGHT को अड़े करना है इन्जाइम इंजाइम इस्तमाल होता है NITRIGHT को convert करने के लिए अमोनिय के अंदर होता है nitrite reductase तो यह एक iron copper containing protein होता है यह enzyme ठीक है ना iron copper containing protein enzyme nitrite reductase होगा और यह without any यह किसी भी molybdenum के बगार होता है without any molybdenum clear तो उसके बाद हम देखते हैं कि synthesis of ammonia किस तरह होती है तो यहां पर ammonia हमारे पास पता है बन गी है पहले तो स्टेप्स नाइट्रेड असीमिलेशन की नाइट्रेड असीमिलेट हो गए क्या बन गया तो नाइट्रेड से नाइट्राइट नाइट्राइट से ammonia बन गया अब ammonia के आगे होनी है assimilation synthesis होनी है ठीक है तो इस ammonia के जरिये using this ammonia ठीक है ना तो क्या यहां पर ammonia ने था ना synthesis of ammonia ने synthesis of amino acids आएगा आप इसको correct कर लिएगा प्लीज तो इस ammonia के जरिये क्या बनेगा अमाइन एसीड बनेगा by using this ammonia amino acid वोड सिंथाइज तो जो यह amino acid है किस तरह बनेगा यह amino acid ammonia से तो ammonia ने convert हो जाना है ammonium ion के अंदर ठीक है तो उसके बाद ammonium ion जो होगा वो गया करेगा तो ammonium ion react कर जाएगा इसके साथ alpha ketoglutrate के साथ और NADPH यहां पर use होगा जो के इस्तमाल होगा hydrogen provider के तोर पर ठीक है तो यहां पर क्या होगा कि ammonia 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 sorry यहां पर यहां क्या है ammonia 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 के इसके अंदर चेंज हो गया ammonium ion के अंदर ठीक है तो ammonium ion से पिर क्या होगा alpha ketoglutrate का reaction हुआ है अब alpha ketoglutrate का reaction होगे NADPH का LH है इसने क्या क्या है इसने hydrogen दी है और यह आगे reaction किसमे प्रोसीड हो गया है जिससरा फैलो है यह reactant है सारे यह जो है वह एक seed बड़े कोई तहमूल से बड़े कोई patient से आपने इस चीज को समझना है ठीक है ना panicking होना है कि बतानी कौन सा इतना मुश्किल यह बता रही है ऐसे नी करना बार बार सुनें और इसको तदा slow करके ना मतलब अगर आपको नहीं समझ लग रही मैं थोड़ा तेज बोल रही हूं तो आप इसको थोड़ा से slow करके सुनें तो यूट्यूब में option होता है तो NADP जो है यह जो hydrogen प्रोवाइड कर द अलफा फिटोग्लुटरेट के अंदर अलफा फिटोग्लुटरेट के अंदर मुनिंगम आइं रियक्ट कर रहे है और यहां पर NADP आच ने hydrogen प्रोवाइड करना है Ngutamic Acced is an example of Amino Acid होटो कि आपको समझ लगी होगी है है तो क्या ग्लुटामिक Acid Poker एकस्तना एर रियक्स ने हरेगा तो जो रियक्लुटेमिक度 के ने हम ट एकस्त में बनानी है इसने फिर्श्स के टांस्ट्स त्रांस कि अमाइनेशन के परोसेस के जरीए मजीद अमाइनो एसीज बनाने हैं ठीक है ना जो अमाइनो एसीज ने मिलना है जुआन होना है और परोटीन मना देनी है यह तो हमने एक जनरल कॉंसेट्ट पहले भी अपने बिल्ड की हुए हैं तो आई होक्त हो के आपको इसकी समझ क्योंगे लगए और किसी भी किसमी कन्फीज है ना तब कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं थैंक्यू सो माच अनल आफिस